एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है 28 july 2023 के अति महत्वपूर्ण current affairs. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये current affairs नेशनल और इंटरनेशनल होंगे और आपके 69 BPSC, बिहारपुलिस, बिहार दरोगा, बिहार एसएससी जैसे एग्जाम के लिए उपयुक्त होंगे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और 10 current affairs हम सब डेली करते हैं और ये ऐसे current affairs हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आ, कोई भी फालतू इसमें क्वेश्चन नहीं लिया जाता है। वैसे तो मैं 20 क्वेश्चन का भी बना सकता हूँ वीडियोस पर, मैं समझता हूँ कि 10 क्वेश्चन सफिशियंट है। उसी के अंडर में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ बहुत सारे क्वेश्चन, जिससे कि आपके current affairs की संख्या लगभग 20 हो ही जाती है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, पर इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं हम सब आज की वीडियो की। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा भारत में पहली बार जल स्रोतों की गणना की गई, जिसमें शहरी क्षेत्रों में 2.9% जल स्रोत हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में कितने प्रतिशत जल स्रोत हैं। यानी इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि ग्रामीण क्षेत्रों में जल स्रोत कितना परसेंट है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 97.5%, दूसरा है 97.1%, तीसरा है 96.5%, चौथा है 29.6%। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा पहला का दूसरा नंबर 97.1%। जल स्रोतों में सबसे ज्यादा 59.5% तालाब में जल है। जल स्रोतों की संख्या में शीर्ष 5 राज्य में पश्चिम बंगाल टॉप पर है, उसके पीछे उत्तर प्रदेश, तीसरे नंबर पर है आंध्र प्रदेश, चौथे नंबर पर है उड़ीसा और पांचवें नंबर पर असम है। झील के स्रोत की संख्या में सबसे अधिक तमिलनाडु है, वहीं टैंकों की संख्या में आंध्र प्रदेश अग्रणीय राज्य है। तालाबों एवं जलाशयों की संख्या में सर्वाधिक पश्चिम बंगाल है। जल संरक्षण योजना में महाराष्ट्र सबसे आगे वाला राज्य है तथा जल स्रोतों की संख्या में अंतिम राज्य सिक्किम है, यानी सबसे कम जल स्रोत सिक्किम में है। तो इतने फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अनुसार वर्ड ऑफ द ईयर 2022 क्या है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर होमर, दूसरा है गॉबलिन मोड, तीसरा है गैस लाइटिंग, चौथा है परमाक्रिसिस। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला number Homer. Homer is the right answer. और जो तीन वर्ड है वो किस किस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के लिए है, आगे देखते हैं हम सब। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार 2022 का वर्ड ऑफ द ईयर है goblin mode. Merriam Webster dictionary के अनुसार gas lighting word of the year है और कॉलियंस डिक्शनरी के अनुसार परमाक्रिसिस वर्ड ऑफ the year 2022 के लिए है। तो ये तीनों भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बाल यौन शोषण से जुड़ी सामग्री को ऑनलाइन प्रसारित करने वाले के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए सीबीआई द्वारा कौन सा ऑपरेशन चलाया गया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ऑपरेशन करुणा, दूसरा है ऑपरेशन कावेरी, तीसरा है ऑपरेशन दोस्त और चौथा है ऑपरेशन मेघ चक्र। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा तीसरा का चौथा नंबर ऑपरेशन मेघ चक्र। बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की ओर। चौथा नंबर क्वेश्चन है, लकड़ी की नक्काशी उत्पाद को अप्रैल 2023 में जीआई टैग मिला है, यह किस राज्य का नक्काशी है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तमिलनाडु, दूसरा है नई दिल्ली, तीसरा है लद्दाख और चौथा है लक्षद्वीप। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा चौथा का तीसरा नंबर लद्दाख। तो लद्दाख तो यूनियन टेरिटरी है, तो यह यूनियन टेरिटरी का नक्काशी है, यानी चौथा का आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर लद्दाख। बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए किस देश की ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन ने चेन्नई मेट्रो रेल लिमिटेड को ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 प्रदान किया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर फ्रांस, दूसरा है यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, तीसरा है अमेरिका और चौथा है पेरू। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा फाइव का सेकेंड नंबर ऑप्शन यूके यानी यूनाइटेड किंगडम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 जीतने के साथ किस देश ने आईसीसी के सभी खिताब को जीतने वाली पहली देश बन गई है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर भारत, दूसरा है इंग्लैंड, तीसरा है पाकिस्तान और चौथा है ऑस्ट्रेलिया। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सिक्स का फोर्थ नंबर ऑप्शन ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में भारत को हराया और ये इंग्लैंड में फाइनल मैच हुआ था भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। तो सिक्स का आंसर हो जाएगा चौथा नंबर ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021 का खिताब किस देश ने जीता था? तो वो न्यूजीलैंड ने जीता था और उसमें भी भारत को हराया गया था और 2023 में भी भारत हारा था विश्व टेस्ट चैंपियनशिप। और इसमें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि प्लेयर ऑफ the match उस उस टेस्ट मैच के लिए कौन बने थे? तो ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन ट्रेविस हेड। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सातवां है, वर्ष 2021-22 मई में ब्लू फ्लैग लिस्ट में शामिल भारत के समुद्री तट कोवलम समुद्री तट किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कर्नाटक, दूसरा है तमिलनाडु, तीसरा है केरल और चौथा है महाराष्ट्र। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सेवन का सेकेंड नंबर ऑप्शन तमिलनाडु। ठीक है, तो तमिलनाडु में है कोवलम समुद्र तट। ईडन समुद्री तट जो पुडुचेरी में है, सितंबर 2021 में इसे भी ब्लू फ्लैग लिस्ट में शामिल किया गया। भारत में अभी तक कुल 12 समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण से सम्मानित किया जा चुका है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
एट नंबर क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट टाइगर जो कि 1972 में स्टार्ट हुआ था के 50 साल पूरे होने के अवसर पर इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस की शुरुआत की गई। इसका उद्देश्य दुनिया में कितने प्रकार के प्रमुख कैट्स को सुरक्षा प्रदान करना है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर आठ, दूसरा है छः, तीसरा है सात और चौथा है आठ। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा एट का ऑप्शन नंबर थर्ड सात। सात प्रकार के कैट्स को संरक्षित किया जाएगा, उसके क्या नाम है आगे भी हम सब जानेंगे। 9 अप्रैल 2023 को बाघ घ होगा वहां पे यानी टाइगर गन्ना रिपोर्ट 2022 प्रस्तुत किया गया। इसमें सात प्रकार के कैट्स को संरक्षित किया जाएगा, जिसमें बाघ, शेर, हिम तेंदुआ, तेंदुआ, चीता, जगुआर और प्यूमा है। चीता और जगुआर अलग अलग जानवर होता है। 2018 में कुल दो हजार नौ सौ सड़सठ बाघ थे। वर्तमान में 2022 में कुल मिलाकर तीन हजार एक सौ सड़सठ बाघ हैं, यानी 200 बाघों की वृद्धि हुई है, जो 6.7% वृद्धि है। तो ये बाघ गन्ना रिपोर्ट 2022 के अनुसार ये ये पॉइंट बनते हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नाइन नंबर क्वेश्चन है, अमृत धरोहर योजना का उद्देश्य किसे संरक्षित करना है? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर आर्द्र भूमि, दूसरा है वन, तीसरा है जानवर और चौथा है नदी। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा नाइन का फर्स्ट नंबर आर्द्र भूमि। आर्द्र भूमि को संरक्षित करेगा अमृत धरोहर योजना। तो चलिए अब आखिरी current affairs देखते हैं हम सब। आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, 28 जुलाई 2023 के current affairs का। क्वेश्चन नंबर 10 है, संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष 2022 के लिए कोंकणी उपन्यासकार किन्हें प्रदान किया गया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर नीलमणि फूकन जूनियर, दूसरा है दामोदर मौजी, तीसरा है अनीस अशफाक और चौथा है बद्री नारायण। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 10 का दूसरा नंबर ऑप्शन दामोदर मौजी। और फर्स्ट नंबर ऑप्शन जो है नीलमणि फूकन जूनियर, इन्हें छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो इसे भी आप याद रखेंगे। चलिए ये था 28 जुलाई 2023 के टॉप 10 current affairs. आपको कैसी लगती है हमारी वीडियो आप कमेंट करके बता सकते हैं। जितने भी वीडियो current affairs के अपलोड किए जा रहे हैं उसे सब वीडियो आप देखेंगे, प्लस नोट डाउन करके याद करेंगे। मैं लगभग बीपीएससी का एग्जाम 30 सितंबर को है, मैं 20 सितंबर तक आप सबके current affairs को पूरा कर दूंगा। ये current affairs 1 सितंबर 2022 से 20 सितंबर 2023 के बीच का होगा और इतने में हम सब बिहार current affairs, राष्ट्रीय current affairs और अंतर्राष्ट्रीय current affairs तीनों प्रसंग कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 29 जुलाई 2023 के current affairs के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.